निस्चित्रूफ से पार्टी को मिस किया, कारकरताओं को मिस किया, मैंने प्रधान मंत्री जी से वादा किया था, छे महीने का जो सदुपियोग सबसे बड़ा हुआ, ये किताबे पढ़ने का, उन्हें ये फिक्र है हरदम नया तरजे जफा क्या है, हमें भी शौक है, देखे सित्म की इंतहा क्या है, मैं मानी नयाले को धन्यबाद दूँगा और आगे की रणनीती पार्टी तैय करेगी, मैं पार्टी का कारकरता हूँ, जो पार्टी का निर्देश होगा, उसका पालन करूँगा, लेके निस्चित रूफ से पार्टी को मिस किया, कारकरताओं को मिस किया और सबसे बड़ी जो हम लोग सुबा से लेके साम तक रात तक काम करते थे वो एक अभाव महसुस होता था कि जेल में आप बंद हैं किसी कोई मदद नहीं कर सकते किसी के लिए कोई फोन नहीं कर सकते तो कई चीजों से असुविधा होई लेकिन मैंने प्रधान मंतरी जी से बादा किया था कि आपकी यातना का पैमाना मैं चेक करना चाहता हूँ तो हमने चेक किया रहे छे महीने जेल नियों किताबे देखी जो आपने जेल में पढ़ी तो समें भगे सिंग से लेकर एक और भी किताब की विशुकेत ताना शाह क्या कुछ से अध्यन के आपने देखे निश्चित रूप से छे महीने का जो सदुपियोग सबसे बड़ा हुआ ये किताबे पढ़ने का और मोबाइल नहीं होता था तो जो फोन के और मोबाइल पे वाटसेप पे ट्वीटर पे जो समय जाता था वो समय उसका सदुपियोग पूरी तरीके से किताबों को पढ़ने में किया और इससे बहुत होसला मिला और ऐसा महसूस हुआ कि इस दुनिया के अंदर लोकतंत्र को बचाने के लिए अपनी आजादी के लिए एक नहीं लाखों लोगों ने अपनी कुर्बानिया दी है यातनाए सही है फासी के फंदे को चुमा है तो जो भी कभी भी लोकतंत्र को बचाने के लिए काम करेगा अ हमने नेलसन मंडेला जी को पढ़ा, सहीदे आजम भगत सिंग को पढ़ा, रास्टपिता महात्मा गांधी को पढ़ा, रास्टपिता महात्मा गांधी जी की तो पहली गिरिफ्तारी साउथ अफरीका में हुई थी, सहीदे आजम भगत सिंग जी ने 23 साल की उमर में जो कुछ लिखा भगत सिंगी ने और उस पत्र के अंत में एक लाइन लिखी कि उन्हें ये फिक्र है हर दम नया तर्जे जफा क्या है जफा मतलब होता है अत्याचार उन्हें ये फिक्र है हर दम नया तर्जे जफा क्या है हमें भी शौक है देखें सितम की इंतहा क्या है तो भारत के लोकतंत्र को बचाने के लिए, इस देश से ताना सा हुकूमत को उटाने के लिए, अपने मुखिया अरविंद केजरिवाल जी की लड़ाई को आगे बढ़ाने के लिए, आम आदमी पार्टी का एक एक कारेकरता अरविंद केजरिवाल जी के साथ है और हम लोग जेल में रखके वो कहीं सफल हो जाए नियाले को धन्यबाद दूँगा और आगे की रणनीती पार्टी तैं करेगी, मैं पार्टी का कारेकरता हूँ, जो पार्टी का निर्देश होगा उसका पालन करूँगा।